Shri home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को रविवार के कुछ टोटके बताऊंगा। रविवार यानी कि sunday. इन टोटके और उपाय करने के बाद आप लोगों की जो भी समस्या होगी उसका निवारण होगा। तो आइए जानते हैं रविवार के कुछ टोटके। सबसे पहला टोटका, अगर आपके घर परिवार में कोई भी व्यक्ति बहुत लंबे समय से बीमार हो तो आप एक गोमती चक्र लीजिए और उस गोमती चक्र को तांबे के तार में बांध दीजिए। उसके बाद जो भी रोगी है उसके बिस्तर के नीचे आप इसको बांध दीजिए। ऐसा करने के पश्चात जो भी लंबी बीमारी होगी वो ख़त्म होगी और रोगी तुरंत ठीक होगा। अगला टोटका है, आप रविवार की सुबह सुबह सूर्य भगवान को जल अर्पित कीजिए और उस जल में थोड़े से लाल फूल, रोली, चावल और चीनी मिलाइए। इसको करने के बाद आप जो भी आपको नौकरी में दिक्कतें आ रही होंगी वो दूर होंगी। अगर आपका प्रमोशन नहीं हो रहा होगा, लंबे समय से अटका हुआ होगा तो वो तुरंत होगा। ऐसा आप लगातार 21 रविवार तक कीजिए। अगला टोटका है dhan prapti हेतु। अगर आपको धन की कमी हो रही है तो आप ये टोटका कीजिए। आप एक लोहे का बर्तन लीजिए और उस लोहे के बर्तन में थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा जल मिलाइए, साथ ही साथ उसमें थोड़ी सी चीनी भी मिलाइए। इसको आप सुबह, रविवार की सुबह सुबह आप इस चीज़ को रख दीजिए अपने मंदिर में, लोहे के पात्र को, और शाम के वक्त पीपल के पेड़ पे जाके इसको आप जल को अर्पित कीजिए। ऐसा करने के पश्चात आपको धन की प्राप्ति होगी। अगला टोटका है, अगर आपको किसी ज़रूरी काम से रविवार के दिन बाहर जाना है तो आप 4 लौंग लेके जाइए और जब आप वापस आएंगे तो वो 4 लौंग आप हनुमान जी के चरणों में, हनुमान जी के मंदिर में जाके अर्पित कीजिए। ऐसा करने से आपका कार्य सिद्ध होगा। अगला टोटका है, आप जो आटा खाते हैं वो आप आटा तुरंत मार्केट से जाके ना खरीदिए, आप उसकी जगह थोड़ा सा गेहूं खरीदिए और गेहूं में 11 तुलसी के पत्ते, 2 केसर के दाने और साथ ही साथ थोड़ा सा उसमें गंगा जल मिला दीजिए और फिर जाके आप उस गेहूं को पिसवाइए और खाने के आटे में मिला दीजिए। ऐसा करने के पश्चात आपके घर में जो भी समस्या और दिक्कतें होंगी वो दूर होंगी। अगला टोटका है विद्यार्थियों के लिए। जिन विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई लिखाई में काफ़ी ज़्यादा परेशानियां आ रही हैं वो रविवार की सुबह 2 माचिस खरीदें और उस माचिसों को आप शिव मंदिर में जाके दान कर दीजिए। ऐसा करने के पश्चात आपकी जो भी समस्या होगी पढ़ाई लिखाई को लेके वो दूर होगी। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा उपाय, टोने टोटके पे जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।